नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील कुमार और स्वागत करता हूं आपका इस चैनल पर। आज के इस video में हम रिव्यू करेंगे HP के wireless keyboard और mouse का, जिसका मॉडल नंबर है wireless keyboard and mouse लिखा हुआ है 300। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ और इसका जो प्रोडक्ट नंबर रहेगा वो यहाँ पे लिखा हुआ है इसका प्रोडक्ट नंबर। तो ये एक सक्सेसिव मॉडल है। इसका जो प्रीवियस वर्जन था उस पर लिखा होता था HP wireless keyboard and mouse 3, यहाँ पे 300 लिखा हुआ है, वहाँ पे होता था 200। ये सिर्फ अभी HP की ऑफिशियल Website पे ही अवेलेबल है। अभी ऑनलाइन स्टोर्स, Amazon, फ्लिपकार्ट ऐसे जो ऑनलाइन स्टोर्स हैं वहाँ पे अभी तक ये अवेलेबल नहीं है। तो आज हम इसका रिव्यू करेंगे, देखेंगे कि क्या ये वर्थ बाइंग प्रोडक्ट है या नहीं, क्या हमें इसको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। पहले हम इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और बाद में हम देखेंगे कि इसकी टाइपिंग स्पीड कैसे है, अच्छा रहेगा, अच्छी टाइपिंग स्पीड देगा या नहीं देगा। और बाद में हम इसके और फीचर्स भी देखेंगे और देखेंगे कि किन लोगों के लिए ये अच्छा रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ओके, तो ये है हमारा बॉक्स। इस पे ये देखिए सबसे पहले मेंशन किया गया है ये wireless mouse है। उसके बाद ये जो इसका जो DPI है, डॉट्स पर इंच है, वो है 1600। और उसके बाद इसका क्विक एक्सेस शॉर्टकट्स मिलेंगे आपको इस पर, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। और इसके अलावा आपको यहाँ पे ये जो डिज़ाइन है इसका, जो आपकी जो हथेली रहेगी इस पर अच्छी से टिकी रहेगी और ज़्यादा देर तक आप काम कर पाओगे। और इसके साथ आपको ये mouse मिलेगा और एक रिसीवर मिलेगा। यहाँ पे ये देखिए मॉडल, यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ MRP कितनी है इसकी। जो इसकी MRP है two thousand four hundred ninety nine rupees है, लेकिन मैंने ऑलमोस्ट 1600 पे किए हैं, तो 1600 रुपये में मिला है मुझे ये। यहाँ पे इसका जो प्रोडक्ट नंबर है वो ये लिखा हुआ है। तो अभी मैं इसको खोल लेता हूँ पहले। ओके, तो ये रहा हमारा keyboard, इसको मैं अभी निकालता हूँ बाहर। तो ये है keyboard. डिज़ाइन मुझे तो बहुत अच्छा लगा इसका, इसीलिए मैंने इसको ऑर्डर किया। एक्चुअली मैं इसका जो प्रीवियस वर्जन है जो मैंने आपको बताया HP 200, मैं वो वाला ऑर्डर करने वाला था, लेकिन मुझे अचानक इस पर नज़र पड़ी, मुझे ये अच्छा लगा। यहाँ पे ये देखिए आपको क्विक एक्सेस कीज़ मिल रही हैं इसके साथ, जैसे कि यहाँ पे folder open, close, cut, copy, paste के बटन्स मिल रहे हैं आपको। और दूसरी साइड आपको मल्टीमीडिया कीज़ मिल रही हैं, इससे आप मल्टीमीडिया को कंट्रोल कर पाओगे, म्यूज़िक कंट्रोल कर पाओगे। और अगर आप वीडियो एडिटिंग करते हो तो, तो ये बहुत काम आने वाली कीज़ होंगी आपके लिए। तो यहाँ पे ये है इसके कीज़।
डिज़ाइन देखिए, बहुत अच्छा लगा मुझे डिज़ाइन इसका। वेट ज़्यादा हैवी नहीं है, लाइट वेट ही है। अभी बाद में डिटेल में बात करते हैं, पहले मैं और देख लेता हूँ बॉक्स में क्या क्या है। एज़ यूजुअल ये यूज़र्स गाइड और यूज़र मैनुअल आप कह सकते हो वो मिल रहा है। ये हमारा mouse, इसको मैं निकाल लेता हूँ, पहले सामान निकाल लेते हैं। ये रिसीवर और ये आपको फोर ट्रिपल ए बैटरीज मिल रही हैं जो हम keyboard में और mouse में डालेंगे। इसके अलावा इसमें कुछ नहीं है। तो मैं इसको बॉक्स को करता हूँ साइड में। तो हम छोटे से शुरू करते हैं। सबसे पहले ये है रिसीवर, ये दोनों के लिए एक ही रिसीवर मिलेगा आपको। keyboard भी इसी से चलेगा, mouse भी इसी से चलेगा और इसकी जो स्पीड होगी, फ्रिक्वेंसी होगी जो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ होगी, जो कि एक अच्छी फ्रिक्वेंसी है जिससे बहुत जल्दी ट्रांसमिशन हो जाती है। तो ये mouse मिलेगा इसके साथ, इसका मैं ये निकाल देता हूँ। mouse मुझे अच्छा नहीं लगा इसके साथ जो मिला है, छोटा बहुत है साइज़ में। अदरवाइज़ HP का है, क्वालिटी का तो कोई इशू नहीं होगा, लेकिन मुझे साइज़ में थोड़ा छोटा लग रहा है। जैसे ये देखिए, जो क्लिक्स हैं इसके वो भी इतने स्मूथ नहीं है, हल्के से हार्ड हैं। mouse में एज़ यूजुअल आपको तीन बटन मिल जाते हैं, लेफ़्ट क्लिक, राइट क्लिक और ये बीच में रोलर। यहाँ पे ये जो ब्लू बटन होता है, अगर कनेक्ट ना हो तो तब इसको यूज़ करते हैं। यहाँ पे ये जो mouse है छोटा देखिए, यहाँ पे ये मेरे पास HP का ही एक्स थ्री फाइव ज़ीरो ज़ीरो है। तो इसके साइज़ में उस, उसके साइज़ में डिफरेंस है, शायद इसीलिए मुझे थोड़ा अच्छा नहीं लगा होगा। तो मैं तो उसको यूज़ करने वाला हूँ इसके साथ। mouse ठीक ठाक एवरेज है, ना भी आप इसको कम कह सकते हो ना ज़्यादा कह सकते हो। तो यहाँ पे मेन तो ये है हमारा, इसके पे ही बात करते हैं हम। तो यहाँ मैं अभी मैं इसको ऊपर करके आपको आवाज़ सुना देता हूँ, क्लिक कैसे इसके जो की जो प्रेसेस हैं वो कैसी आवाज़ आती है। जो की प्रेसेस हैं वो स्मूथ हैं, ठीक ठाक हैं। जो मैकेनिकल keyboard होते हैं उसका फील देता है, लेकिन वो है तो नहीं, लेकिन उसके जैसा फील देता है। यहाँ पे आपको न्यूमेरिक कीपैड भी मिल रहा है, अगर आप इसको यूज़ करते हो तो अच्छी बात है। उसके अलावा आपको फंक्शंस कीज़ जो प्रॉपर एक keyboard में होता है सारी कीज़ मिल रही हैं। उसके अलावा आपको ये मल्टीमीडिया कीज़ और क्विक एक्सेस कीज़ मिल रही है, वो ये बहुत अच्छी हैं। जैसे मैंने बताया, अगर आप वीडियो एडिटिंग करते हो तो आप इन कीज़ को आराम से यूज़ कर सकते हो। जैसे mouse को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं, आप यहाँ से कट कट पेस्ट कॉपी कर सकते हो, फोल्डर ओपन क्लोज कर सकते हो। दूसरी साइड आप वॉल्यूम को अप डाउन कर सकते हो, कंट्रोल कर सकते हो।
यहाँ पे ये देखिए आपको HP का लोगो मिल रहा है। यहाँ पे ये डिज़ाइन इसका कर्वी डिज़ाइन है, यहाँ पे एजेस इसके कर्व किए गए हैं। तो यहाँ पे मैं ये बात कर रहा था, यहाँ पे ये देखिए ये जो डिज़ाइन है, यहाँ पे ये जो हिस्सा है, ये आप जब टाइप करोगे तो आपकी हथेली को इससे सपोर्ट मिलेगी और आप ज़्यादा देर तक काम कर पाओगे। हाँ, अभी तक मैंने इसको यूज़ नहीं किया है, लेकिन अभी तक जितना मैंने इसको देखा है उस, उसके हिसाब से मुझे ये अच्छा लगा है। यहाँ पे भी इसको देखिए, यहाँ पे एक ब्लू बटन दिया गया है, इन केस अगर ये कनेक्ट नहीं होता है तो आप इससे इसको प्रेस करोगे तो ये कनेक्ट हो जाएगा। तो चलिए अभी इसमें बैटरीज डालते हैं, तो मैं थोड़ा सा यूज़ करके बताता हूँ आपको कि मुझे कैसा लगा। तो चलिए अभी मैं इसको कनेक्ट करके देखता हूँ अपने लैपटॉप के साथ और देखते हैं इसकी स्पीड कैसी है। अभी हम करते हैं इसको ऑन कर देता हूँ मैं। ओके, तो ये अभी ऑन हो चुका है। तो मैं खोल लेता हूँ कोई डॉक्यूमेंट। कनेक्टिविटी बहुत आसान है, सिर्फ आपने रिसीवर को लगाना है अपने लैपटॉप के साथ या कंप्यूटर के साथ और ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं कुछ टाइप करके देखता हूँ और देखता हूँ इसका कैसी ये स्पीड मुझे लगी। ओके, इम्प्रेसिव तो नहीं कह सकता, लेकिन अच्छी लगी मुझे, ठीक ठाक है। क्योंकि मेरा जो लैपटॉप का keyboard है वो है लो प्रोफाइल, लेकिन ये कीज़ थोड़ा ऊपर उठी हुई हैं ज़्यादा, तो इसीलिए थोड़ा हल्का सा मुझे प्रॉब्लम आ रही है, अदरवाइज़ ठीक है। तो बाद में थोड़ा सा और यूज़ करके मैं आपको बताता हूँ इसका। थोड़ा सा एरर आ रहा है मेरा। ओके, it is good. थोड़ा टाइम लगा है मुझको इसको यूज़ टू होने में, अदरवाइज़ मुझे ठीक लगा है। बस एक चीज़ नहीं अच्छी लगी, इसकी आवाज़ थोड़ी बिल्कुल बेकार है, बिल्कुल अच्छी आवाज़ नहीं है इसकी। जो की प्रेसेस की आवाज़ है ना वो अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि उससे आपको ज़्यादा काम करने में मज़ा आता है, ज़्यादा अच्छा लगता है आपको। लेकिन इसकी इतनी इम्प्रेसिव नहीं है, अच्छी नहीं है। mouse भी ठीक ठाक चल रहा है, बस साइज़ का इशू है, छोटा है, हाथों में फिट नहीं होता प्रॉपरली। सोलह सौ रुपये पे कर रहे हैं तो ऐसी चीज़ें होनी चाहिए अच्छे। इसका जो क्लिक है जो mouse का, वो भी थोड़ा हार्ड है, मीन्स थोड़ा इतना स्मूथ प्रेस नहीं है इसका। ये जो शॉर्ट की है तो यहाँ पे प्रॉपरली मुझको इनका यूज़ देखना पड़ेगा। यहाँ से देखने तो लग रहा है कट पेस्ट फोल्डर ओपन करने के लिए, और एक वो है जो रीसेंट ऐप्स को ओपन करने के लिए एक वो लग रहा है मुझे। और दूसरी साइड है हमारे पास play, pause, volume up, down और म्यूट का बटन मिल रहा है हमें। डिज़ाइन वाइज मुझे अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा लगा, इसीलिए तो मैंने ये ख़रीदा कि मुझे इसका डिज़ाइन बहुत अच्छा लगा। जो की स्पेस है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पे की स्पेस ठीक ठाक है, बिल्कुल जो होना चाहिए उतना ही है। कई बार क्या होता है की स्पेस बहुत ज़्यादा होता है फिर भी काम करने में प्रॉब्लम आती है। अगर कीज़ कंजस्टेड हो, बहुत ज़्यादा पास पास में हो, तब भी बहुत प्रॉब्लम आती है। तो इसीलिए ये प्रॉपरली स्पेस्ड होनी चाहिए, तो वो मुझे ठीक लगी, उसमें मुझे कोई फॉल्ट नहीं लगा इसका। तो अभी हम बात करते हैं ये किन को लेना चाहिए। अगर आप बहुत ज़्यादा टाइपिंग करते हो तो आपके लिए ठीक है, वीडियो एडिटिंग करते हो तो ठीक है ये भी, क्योंकि इसके साथ आपको बहुत सारी क्विक एक्सेस कीज़ मिल रही हैं तो वो आपका काम आसान कर देंगी। टाइपिंग पर्पस और वीडियो एडिटिंग के लिए ये अच्छा है। अगर कहो कि गेमिंग के लिए मैंने wireless keyboard और mouse लेना है तो यहाँ पे आप गलती कर रहे हो, ये एक गेमिंग keyboard और mouse नहीं है। गेमिंग के लिए हमेशा वायर्ड ही प्रेफर करें। गेमिंग में क्या होता है कि आपको बहुत ज़्यादा क्विक रेस्पॉन्स चाहिए होता है, तो ये क्या है, वायरलेस है, इसका रेस्पॉन्स टाइम इतना अच्छा नहीं होगा जितना वायर्ड का होगा। तो फिर से मैं बता दूं, मैंने पे किए हैं इसके सोलह सौ रुपये, तो मुझे ये वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट कहें तो मुझे नहीं लगा। अगर मुझे मिलता ये तेरह सौ बारह सौ रुपये का, HP ब्रांड है तो इससे कम तो हम सोच नहीं सकते, तो उस रेंज में ये परफेक्ट होता। तो जैसे मैंने जब HP से इसको ऑनलाइन बाय कर रहा था मैं, that time H P ten code available था, टेन परसेंट डिस्काउंट मिलता था, लेकिन किसी वजह से वो अप्लाई नहीं हुआ कोड। अगर वो अप्लाई हो जाता तो फिर ये मेरे लिए एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट बन जाता। लेकिन अभी मैंने इसके पे किए हैं सोलह सौ रुपये, थोड़ा सा एक्सपेंसिव है लेकिन, लेकिन अच्छा है। मेरे हिसाब से ये वैल्यू फॉर मनी तो नहीं है, लेकिन एक अच्छी डील है। कॉम्बो जो wireless keyboard और mouse का कॉम्बो मिल रहा है ये आपको, ये अच्छा रहेगा, आप बाय कर सकते हो। अगर आप बाय करने वाले हो HP keyboard और mouse combo जो 200 है उसको इग्नोर करें और इसको लें। इसका जो डिज़ाइन है अच्छा है, एर्गोनॉमिकली भी अच्छा है, एस्थेटिकली भी अच्छा है। Okay, thank you very much for watching this video.